Hello students students new topic हमारा है हेडिंग्स एंड टेक्स्ट फॉर्मेटिंग। इससे पहले मैं ये टॉपिक कवर करवाऊँ आपको। स्टूडेंट्स आपको बताता चलूँ कि जो हमने पिछला टॉपिक कवर किया उसको, उसकी प्रैक्टिस करना ज़रूरी है, सही है। एंड I hope आप स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छी तरीके से उसको कवर भी किया होगा। हमारा न्यू टॉपिक जो है हेडिंग्स है एंड टेक्स्ट फॉर्मेटिंग। हेडिंग्स वाले पढ़ते हैं स्टूडेंट्स। ये डिफाइन करता है छह लेवल्स को। मैं अगर यहां से पढ़ता जाऊं, it define six levels of heading. H1, H2, H3, H4, H5, H6 respectively. Students ये देखें अब ये छह लेवल्स डिफाइन करती है हेडिंग्स और ये किस तरह से वर्क करती हैं ये मैं आपको बताता हूं। H1 जो है यहां पर सबसे बड़ा सा फॉन्ट साइज देगा आपको, सही है। Largest font size. As to compare H6 को देखा जाए, it gives smallest font size. Students H1 largest font size देगा, H6 smallest. अब अगर आपकी मर्जी है H2 से जाएं, H3 से चले जाएं, ये सब H1 से नीचे हैं। आप पे डिपेंड करता है कि किस तरह की हेडिंग डालना चाहते हैं अपने ब्राउजर पे। तो इस तरह से हेडिंग डलती हैं और इस तरह की उनकी लेवल्स होते हैं। Next student text formatting. Text formatting ज़्यादातर यूज़ किया जाता है स्टाइलिंग्स के लिए और किस तरह से उनको स्टाइल करना है, थोड़ा उसको चेंजेस करनी है, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग तब तक किया जाता है। पहला है हमारा text format B I and U. ये तीन टैग्स हैं। सबसे पहले B for bold, I for italic and U for underline. Example है जो मेरा टेक्स्ट था, अगर मैं बी का टैग इधर डाल दूं यहां पर, तो ये होगा क्या, डिफाइन का फंक्शन बोल्ड हो जाएगा, मोटा हो जाएगा, सही है। अगर इटैलिक डालूं यहां पर, या इधर ही आप डाल दें, यहां पे इटैलिक कर देते हैं, ऐसा करते हैं, ठीक है, तो होगा क्या, ये इटैलिक फंक्शन में चला जाएगा। किस वे में होगा, इस तरह से, कुछ इटैलिक इस तरह से होते हैं, मतलब थोड़े लेफ्ट साइड की साइड की तरफ कर्व हुए होते हैं, ठीक है, तो चेंज कर देगा। अंडरलाइन क्या करेगा, मैंने अगर अंडरलाइन का टैग लगाया यहां पर, ये ऐसे लाइन आ जाएगी इसके नीचे। तो स्टूडेंट्स ये तीन टैग थे जो टेक्स्ट फॉर्मेटिंग में है। नेक्स्ट हमारा है प्री। प्री का टैग क्या करता है, स्टूडेंट्स को यूज किया जाता है कि प्री फॉर्मेटेड टेक्स्ट जो होता है ना उसके लिए, जो वेब ब्राउजर होता है वो डिस्प्ले करता है इस तरह के टेक्स्ट स्पेसेस के लिए और न्यू लाइन के जो ब्रेक्स होते हैं उनके लिए, सही है। एग्जाम्पल अगर मैंने प्री का टैग लगाया ना तो हो गया क्या, ये जो पूरा मेरा पैरा था ना, यहां पे अगर मैंने प्री लगाया वो खुद ही करेगा क्या, एच टी एम एल मुझे लाइन स्किप्स करके देंगे, मुझे स्पेसेस देगा खुद ब खुद और न्यू लाइंस आ जाएंगी खुद ब खुद। प्री डिफाइंड प्री फॉर्मेटेड ये एक जो है टैग होता है, हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं होगी, हमें बी आर लगाने की जरूरत नहीं होगी, लाइन ब्रेक्स यूज करने की जरूरत नहीं होगी, ये खुद सारा के सारा फंक्शन क्रिएट कर देगा। नेक्स्ट है फॉन्ट। फॉन्ट जो होता है डिफाइन करता है साइज, कलर आपके फॉन्ट के, ठीक है। ये फॉन्ट है मेरा, इसका साइज दिखा देगा, कलर दिखा देगा। अब अच्छा, इसमें तीन एट्रीब्यूट्स होते हैं, ठीक है, एक साइज, कलर और फेस, तीन तरह के एट्रीब्यूट होते हैं, याद रखें, एमसीक्यूज में भी आ सकता है। थ्री एट्रीब्यूट्स, थ्री एट्रीब्यूट्स कौन से कौन से हैं, size, colour and face. Size change करेगा, फॉन्ट का कलर चेंज कर देगा, ब्लैक था तो व्हाइट, ग्रे, ब्लू, जो भी, इट्स अपॉन यू, और फेस उसका, सही है। और ये याद रखा जाए कि जो ये टैग है ना, ये सपोर्ट करता है सिर्फ एच टी एम एल फोर तक, क्योंकि हम एच टी एम एल फाइव पढ़े तो हमें फॉन्ट वाले इसकी टैग की ज़रूरत नहीं है, ये just H T M L four तक ही वर्क करता था, फॉन्ट को लगाने की ज़रूरत नहीं है। आगे हम स्टाइल डॉट सी एस एस में देखेंगे किस तरह से फॉन्ट वर्क करता है। नेक्स्ट टैग है हमारा सेंटर।
जो मेरा टेक्स्ट था ना, टेक्स्ट अलाइन जितना भी, इसको अलाइन कर देगा, अलाइनमेंट करेगा बिल्कुल सेंटर में। ये पेज था, मैं आपको एग्जांपल दे दूं, अगर ये पेज है, होगा क्या, अगर मैं यहां से वर्क कर रहा था ना, यहां से स्टार्ट कर रहा था, तो करेगा क्या, एक बॉक्स टाइप करेगा बिल्कुल, और इस सीक्वेंस के अंदर अंदर सारा मेरा कंटेंट डाल देगा। यहां पे भी गैप, यहां पर भी गैप, तो टेक्स्ट अलाइन बिल्कुल सेंटर में मेरा जितना भी टेक्स्ट था उसको डाल देगा। सही है। नेक्स्ट है सब, सब का टेक्स्ट। स्टूडेंट्स आपने कुछ देखे हैं, अगर देखे हो तो फॉर्मूले H two O, N A C L, C H two. अब एच टू ओ एग्जाम्पल जो थी ना, एच टू ओ, ये टू जो है स्मॉल था, सब का जो टैग होता है ये स्मॉल कंटेंट लाने के लिए सब यूज किया जाता है। मैं चाह रहा था इधर सिक्स को हटाएं यहां पर और यहां कोई सिक्स नंबर लगाते हैं, ठीक है, और यहां पे सबका टैग लगा देता हूं मैं, ठीक है। होगा क्या, ये सब जो था ना डिफाइन और लेवल्स के बीच में स्मॉल कर देगा सिक्स को, बिल्कुल एच टू टू की तरह। ये इस तरह सब वर्क करता है। और ये ज़्यादातर इलेक्ट, इलेक्ट, जो है आपके फॉर्मूला चार्ट्स में और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस में यूज़ होते हैं, सही है, एच टू एच टू। और आप इसको टेस्ट भी कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन खुद बनाने की कोशिश करें, सही है। इतना तो आपको आ गया कि किस तरह से नॉर्मल फंक्शंस हम यूज़ कर सकते हैं। लास्ट है हमारा सुपर का एस यू पी, जिस तरह सब था इस तरह एस यू पी है। होता क्या था इसमें, सब में तो टू नीचे आता था, सुप में क्या होगा, एक फॉर्मूला अगर मैं दूं आपको एक और फिजिक्स का, E is equal to M C square. अब पावर जो होती है ना, पावर, स्मॉल पावर, यहां पे क्या था, बेस पे आ गया था नंबर, यहां पे जो है पावर पे चली जाएगी, ऊपर चली जाएगी स्लाइटली, ठीक है। तो सबका फॉर्मूला अगर मैं सबका अगर टैग लगाया तो जो नंबर मैं चाह रहा था, ये नंबर जो सिक्स था, यहां पे अगर मैं सब लगाता हूं ना एस यू पी, तो ये सिक्स जो है फ्रेंड के ऊपर चला जाएगा यहां पर। तो स्टूडेंट्स इस तरह से हमारे ये टेक्स्ट वर्क करते हैं, इस तरह से सारे के सारे यूज होते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है ये प्रोग्रामिंग में। अगर नेक्स्ट हम एग्जाम्पल दिखाएंगे आपको और बताएंगे किस तरह से एक एक टैग यूज होता है। एंड I hope students आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगा। अपना ख्याल रखें स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।